नमस्कार स्वाकत है आपका इंडियान्यूस के डिजिटल प्लेटपॉर्म इंडियान्यूस नैशनल वे और मैं हून एतिक रास्तिवारी सिक्षक और छात्र का एक रिष्टा बड़ा ही गरिमा के साथ होता है या कह दें जो इनका संबंध है वो बड़ा ही एक आक्रोशिद भी होता है क्योंकि सिक्षक अगर कभी कुस्सा हो चाए तो छात्र थोड़ा उसको मनाने जाता है वो चाहता है कि वो ग्यान जो है पूरे तरीके से तरी, क्योंकि अक्सर देखा गया है, स्कूलों में पी देखा गया है, कि अगर कोई छात्र, कोई गलती कर बैठता है, तो जो सिख्षक होते हैं, वो पहली बार या कई बार उसे माफ कर देते हैं, लेकिन वो गलती अगर कार्य कर जाए तो उसको लेकर भी कोई भी चीजे गलत होती है ऐसा ही मामला करनाटक के मैसूर से आया जहां पर एक छात्रा को उस स्कूल के हेड मास्टर ने अपने कमरे में अस्ट्लील हरकत करते हुए देखा गया है जब यह विडियो आट की तरह सोशल मीडिया पर फैला तो हेड मास्टर को बर्खास्त कर दिया गया और उसके उपर कानूनी कई तरह की मामले दर्श कर दिये गया है जिनमें पॉक्सोएक भी शांगे। दरसल उस पूरे विडियो में घटना जो ये है कि हेड़ मास्टर उस छात्रा को अपने कमरे में बुलाता है कमरे में बुलाने के बाद उसे अश्रिल हरकतों का करने का प्रियोग करता है प्रयोक करने के साथ साथ महाँ पे कुछ छात्र खिडगी के कोने से उसका विडियो बना देता है और जब इस बात का अंदाजा हेड़मास्टर को होता है तो वो उस छात्रा को बाहर भेज देता है और ख़ुद खिडगी के पास आकर जाचने की कोशिश करता है क्या सच में वहाँ पर कोई था उसके बाद से जब ये वीडियो वाइरल होने लगता है वाइरल होने के बाद जब वहाँ के तमाम जो अमला अधिकारी होते हैं वो इस पूरे मामले को संग्यान में लेते हैं संग्यान में लेने के बाद लोग भी महाँ पर आक्रोशित हो जाते हैं कि आखिर किस तरीके से हेड़ मास्टर ऐसी हरकत कर सकता है जो छात्रा के साथ उस हेड़ मास्टर ने किया वो कहां तक सही है क्योंकि अक्सर देखा गया है कि छात्र और सिक्षक के बीच का जो रिष्टा है वो बड़ा ही प्यारा रिष्टा होता है कभी टांट के कभी धरा के जो सिक्षट होता है वो अपने छात्र को आगे बढ़ने में उसके अच्छे फ्यूचर के लिए आगे बढ़ने में बहुत ज़्यादा सहीयोग करता है लेकिन तमाम सहीयोग के बाद भी इस तरीके की घटना आज समाज में शर्मशार करने के लिए आ चुकी इसकोल में छात्र को किस करने वाले हेडमास्टर के खिलाप जो गेश दरज कराए गया है उसके खिलाप अपराधों में बच्चों की रोग थाम यानि पॉक्सो एक्ट के दहरे शिकायत दर्ज कराए गई है हेड्ट मास्टर का विडियो जब वायराल हुआ तो लोगों में काफी ज़ादा गुश्शा आ गया है उसके साथ ही अब तो जब जाच पूरी हो रही है जाच पूरी होने के साथ साथ जब सारी चीज़یں खुलिके आ रही हैं तो अब ये तो काफी जादा गंभीर माना गया है पैसिर की रही, क्योंकि सबसे बड़ी बात है कि समाज में रहने वाले आप सभी आपकी राय जानी बहुत जरूरी हो क्योंकि इस तरीके के मास्टरों का इस तरीके के सिक्षकों का हमारे समाज में रहना कहां तक सही है क्योंकि पॉक्सो एक्ट अगर पॉक्सो एक्ट लगा है तो जाहिर सी बात है कि नाबालिक है छात्रा और इस तरीके सिक्रितक क्या काम को करना कहां तक सही होता है क्योंकि अक्सर देखा गया है कि दो लोगों के बीच में इस तरीके का संबन्द वो भी सिक्षक और छात्रा के बीच में इस तरीके का संबन्द कहां भी गलत हो जाता है क्योंकि अक्सर जो तमाम चीजें होती हैं जो तमाम जो हमारे सम्विधान में लिखा गया है समिधान के साथ साथ अगर देखा जाए तो लोगों के बीच में तो कि ये बहुत तरीके बहुत ही बुरी तरीके से ये गलत काम को लेकर भी समाज में जिस तरीके का डंड और प्रवाधान किया गया है उसको लेकर भी ये सारी चीज़ें अब साफ हो नहीं है तो आप अपनी अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ बैल आइकन को दमाना ना भूलें टाकि आप तक वीडियो का नोडिफिकेशन पहुंसता रहे देश और दुनिया की तमाम ख़बरों के लिए देखते र आपशनल